Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे आलू के बहुत ही क्रिस्पी मंचूरियन, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। ये बहुत ही कम ingredients में बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आलू के मंचूरियन बनाने के लिए हम चार मीडियम साइज़ के आलू को छीलकर अच्छे से धो लेंगे और उसके बाद एक बाउल लेंगे और ग्रेटर लेंगे। हमें सारे आलू को ग्रेट करना है, तो आप एक आलू ले लें और इसे इस तरह से ग्रेट करें। इस बात का ध्यान रखें कि ज़्यादा पतला ग्रेटर का इस्तेमाल नहीं करना है। तो आप सारे आलू को इसी तरह से ग्रेट कर लें। ये देखिए, अब हम आलू को दो तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे। तो आप नॉर्मल पानी से आलू को अच्छी तरह से धो लें। ये देखिए, इसी तरह से अच्छे से इसे दो तीन पानी से धोने के बाद हम इसका पानी निचोड़ लेंगे। आलू को इस तरह से गाड़ लें और उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल लें। ये देख सकते हैं आलू कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। सारे आलू को इसी तरह से हमें इसका पानी निचोड़ कर निकाल लेना है। तो ये देखिए, आलू अच्छी तरह से साफ़ भी हो गया है और इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं है। अब हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें ये ग्रेट किया हुआ आलू को डाल देंगे। तो सारे आलू को आप बाउल में डाल दें। आलू डालने के बाद हम इसमें आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। फिर इसमें आधी चम्मच red chilli flakes डाल दें। इसकी जगह पर आप लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर डालने के बाद इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे। मंचूरियन को क्रिस्पी बनाने के लिए दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल दें और इसकी बाइंडिंग के लिए हम दो चम्मच मैदा डालेंगे। मैदा डालने के बाद इसमें आधी चम्मच नमक डाल दें और फिर अब इन सभी को अच्छी तरह से मिला लें। आप मैदे और कॉर्नफ्लावर का उतना ही इस्तेमाल करें जितना कि ज़रूरत हो, ज़्यादा भी मैदे का इस्तेमाल नहीं करना है। आप बिना पानी डाले इसे अच्छी तरह से मैदे और कॉर्नफ्लावर को आलू में मिला दें। ये देखिए, मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसके मंचूरियंस बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो थोड़े से मिक्सचर को हाथ में इस तरह से लेंगे और छोटे से इस तरह से बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। सारे मंचूरियंस बॉल को इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए, मंचूरियंस बॉल बनकर तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। इसे फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में हम तेल चढ़ाए थे। तेल हमारा गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें सारे मंचूरियंस बॉल को डाल देंगे। मंचूरियंस बॉल डालने के बाद गैस का फ्लेम हम लो मीडियम करेंगे और लो मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक पहले हम इसे फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम हाई कर देंगे और मीडियम हाई फ्लेम पर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, इसका कलर आप देख सकते हैं, गोल्डन ब्राउन हो गया है, अच्छे से ये क्रिस्पी भी हो गया है। तो अब हम सारे मंचूरियंस बॉल को निकाल लेंगे किचन पेपर टॉवल पर।
पहले दो से तीन मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर और उसके बाद फिर मीडियम हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। तो सारे मंचूरियंस बॉल को आप निकाल लें। अब हम गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें दो हरी मिर्च को बारीक काट करके डाल दें। हरी मिर्च डालने के बाद इसमें सात से आठ लहसुन को बारीक काट करके डालेंगे। आधे इंच अदरक को ग्रेट करके या फिर बारीक काट करके डाल दें। अब हम मीडियम फ्लेम पर हरी मिर्च, अदरक, लहसुन को कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे। कुछ सेकंड के बाद हम देखेंगे कि ये तीनों अच्छे से फ्राई हो गया है। तो हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से क्यूब्स में कट करके डाल देंगे। प्याज डालने के बाद हम इसे आधे मिनट के लिए पका लेंगे। आधे मिनट के बाद हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। तो ये आधा कप शिमला मिर्च है, इसे आप लंबाई में इस तरह से पतला काट लें और इसके बाद इसमें डाल दें। आप इसमें लाल और पीली वाली शिमला मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है तो। अब हम प्याज और शिमला मिर्च को मीडियम फ्लेम पर बस एक मिनट तक फ्राई करेंगे। एक मिनट के बाद हम देखेंगे कि प्याज और शिमला मिर्च हल्का सा पक गया है। तो हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसमें सारे सॉस ऐड करेंगे। तो अभी गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें सबसे पहले tomato ketchup डालेंगे। तो इसमें दो चम्मच आप tomato ketchup डाल दें। फिर इसमें एक चम्मच soya sauce डालेंगे। एक चम्मच आप इसमें vinegar डाल दें। vinegar डालने के बाद हम इसमें लास्ट में एक चम्मच red chilli sauce डालेंगे। अगर आपके पास शेजवान चटनी है तो आप एक चम्मच शेजवान चटनी भी डाल सकते हैं। अब हम सारे सॉस को अच्छी तरह से मिला देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे बस आधे मिनट के लिए पका लेंगे। आधे मिनट के बाद हम इसमें तीन चौथाई चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और उसके बाद एक चौथाई चम्मच नमक डाल देंगे। ध्यान रहे कि नमक मंचूरियंस बॉल में भी है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम एक बाउल में एक चम्मच cornflour लेंगे और cornflour में थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और पैन में डाल देंगे। यहाँ हम ड्राई मंचूरियन बना रहे हैं, इसीलिए ज़्यादा cornflour का इस्तेमाल नहीं करें। अगर आप ग्रेवी वाली मंचूरियन बनाएंगे तो दो चम्मच cornflour और थोड़ा ज़्यादा पानी डालें। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर बस आधे मिनट के लिए पका लेंगे। आधे मिनट के बाद हम देखेंगे कि ये तैयार है। ये देखिए इसका कलर सारे सॉस में मिलने के बाद कितना अच्छा हो गया है। तो अब हम इसमें मंचूरियंस बॉल डाल देंगे। मंचूरियंस बॉल डालने के बाद बस हम इसे कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसे अच्छी तरह से सारे सॉसेस में मिला देना है। तो ये देखिए हमारा क्रिस्पी आलू मंचूरियन बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए अब हम इसमें थोड़े से बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे। आप इसके जगह पर थोड़े से हरा प्याज भी डाल सकते हैं। धनिया पत्ता डालने के बाद अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम क्रिस्पी स्वादिष्ट आलू मंचूरियन बनकर तैयार हो गया है। आप इसे शाम के स्नैक्स में झटपट बनाकर खा सकते हैं। तो आप इस आलू मंचूरियन की स्वादिष्ट रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और शेयर करें।